अगर आप एक systematic तरीके से English सीखना चाहते हैं तो subscribe करें English Highway YouTube चानल को और इस bell icon को भी जरूर दबा लें ताकि आने वाले वीडियोज के notifications आपको मिल जाएं और अगर यह वीडियो आपको ग्यान वर्थक लगे तो इसे like और share जरूर करें Hello everyone, इस वीडियो में मैं आप बताऊंगा कि वाविल्स और consonants क्या होते हैं और साथ ही मैं यह भी बताऊंगा कि semi-vowels किन को कहा जाता है तो दोस्तों हम लोग जानते हैं कि वाविल्स जो हैं A-E-I-O-U इन 5 लेटर्स को वाविल्स बोला जाता है लेकिन क्या हम लोगों ने कभी गौर किया कि इन 5 लेटर्स को ही हम लोग वाविल्स क्यों बोलते हैं तो चलिए इस वीडियो में मैं आप लोगों को यही बताने वाला हूँ कि इन 5 लेटर्स को हम लोग वाविल्स क्यों बोलते हैं तो सबसे पहले कुछ basic चीज़ों को दोस्तों हम लोग समझ लेते हैं जैसे किसी भी घर को बनाने के लिए दिवारों की आव सकता होती है और उन दिवारों को बनाने के लिए हमें इटे लगाने पड़ते हैं उसी तरह से किसी भी language को बोलने के लिए हम लोगों को sentences की ज़रुरत होती है और sentences को बोलने के लिए या लिखने के लिए हम लोगों को words की ज़रुरत होती है और words हम लोग बनाते हैं letters से और हम लोग जानते हैं कि इस से छोटी और कोई इकाई नहीं होती है तो letter को हम लोग इस तरह से define कर सकते है, the smallest unit with the help of which we write an English word is known as letter, मतलब वह सबसे छोटी एकाई, जिसकी मदद से हम लोग किसी सब्द को लिखते हैं, उन्हें हम लोग letters कहते हैं, English सब्द को लिखते हैं, उन्हें letters कहते हैं, Hindi सब्द रहीन, तो उन्हें अक्شर कहा जाएगा, तो चलिए दोफ्तो, अभ हम लोग समझते हैं कि alphabet क्या होते हैं, letters को हम लोग समझ लिएं, अब हम समझते हैं कि alphabet क्या होते हैं, बहुत को secondo y random confusion रहती है, कि alphabet और letter को लोग एक ही समझते हैं, तो चलिए आज alphabets के बारे में भी जान लेते हैं तो alphabets के पहले दोस्तों definition आप लोग देख लिए A set of letters or symbols in a fixed order used to represent the basic set of speech sound of a language is known as alphabet मतलब जो letters होते हैं A, B, C, D ये सब दोस्तों letters हैं individually ये सब letters हैं लेकिन इनके जो ये set है A से लेकर Z तक इनको हम लोग इस पूरे set को alphabet बोला जाता है जैसे हम लोग अगर कहेंगे कि A एक alphabet है तो ये कहना गलत होगा क्योंकि A individually एक letter है ना कि alphabet alphabet क्या है A से लेकर Z तक जो पूरी series है वो एक set है उसको हम लोग alphabet कहते हैं चलिए दोस्तों अब हम लोग आते हैं vowels और consonants में हम लोग जानते हैं दोस्तों कि English alphabet में 26 letters होते हैं अब इन 26 letters में 5 letters A, E, I, O, U इनको vowels बोला जाता है लेकिन इन 5 letters को हम लोग vowels क्यों बोलते हैं तो जरूर इन में कुछ विसेस्ता होगी जो कि इनको vowels बनाती है और बाकी बचेवे 21 letters में कुछ अलग विसेस्ता होगी जोने consonants बनाती है तो चलिए इसी चीज़ को हम लोग समझते हैं तो दोस्तों आप गौर कीजिएगा vowels मतलब हिंदी में होते हैं स्वर हिंदी व्यकरण के अगर दिरिष्टी कौन से देखे हम लोग तो vowels मतलब स्वर और consonants मतलब व्यंजन स्वर किनको कहा जाता है स्वर जो हम लोग गले की सहायता से बोल सकते हैं सिर्फ गले का प्रयोग करके हम लोग बोल सकते हैं जैसे देखिए दोस्तों मेरे expressions पर ध्यान दिजिएगा हला कि इनका pronunciation करने में मेरे expressions थोड़े अजीब लगेंगे लेकिन यह बताना थोड़ा ज़रूरी है तो मेरे expression पर ध्यान दिजिए जब मैं इन 5 letters vowels का pronunciation करूंगा तो वो सिर्फ गले की मदद से किया जा सकता है जैसे देखिए ए ई आई ओ यू इन सब का जो sound निकला है यह सिर्फ गले से निकला है अब जो consonants में आते हैं जैसे आप लोग कोई भी अच्छारन करके देखिए बी बोलने के लिए हमें होटो को सर्टाना पड़ाई सी बोलने के लिए हमें जीव को दांतों सर्टाना पड़ाई इसी तरह आ आप और भी consonants तो चेक कर सकते है उनको बोलने के लिए हमें मुह की हरकत कियाव सकता होती है लेकिन वावेल्स के साथ ऐसा नहीं है वावेल्स को हम लोग सिर्फ गले की सायता से बोल सकते हैं तो यही पर क्या दोस्तों वावेल्स और कॉंसोनेंट्स में अब हम लोग आ जाते हैं semi vowels में semi vowels क्या होते हैं दोस्तों consonants में जो 21 letters हैं उनमें से w और y ऐसे letters हैं जो कि कभी-कभी vowel की तरह भी काम करते हैं तो w और y vowel की तरह कभ काम करते हैं जैसे आप मैं कुछ उदारन के दौरा समझाता हूँ आपको एक word ले लिजे work यह जो word है इसमें work बोलने के लिए डबलू तो यहाँ पर consonant है क्योंकि हमें work बोलने के लिए पहले मों को होटो को सटाना पड़ रहा है अब आप दूसरा सब्द ले लिजे बाउलर बाउलर जो क्रिकेट में बाॉलिंग करते हैं अब बाउलर बोलने के लिए हमें देखें दूसरो बाउलर यहाँ पर डबलू जो है ओ के तरह इसका उच्चारन हो रहा है तो यहाँ पर डबलू एक consonant नहीं बलकि वावल है अब एक और सब्द ले लिजें दूसरा आप क्रो मिंस कावा यहाँ पर जो प्रोनसियेशन हो रहा है डबलू का क्रो ओ की तरह हो रहा है जो कि एक वावल साउंड है इसलिए यहाँ पर डबलू जो है एक consonant नहीं है बलकि वावल है अब हम लोग य के case में आते हैं य यलो यलो क्या है दोस्तों यहाँ पर यलो में जो य है यह consonant के तरह काम कर रहा है क्योंकि हमें यलो बोलने के लिए जीव को दातों से सटाना पड़ रहा है अब हम लोग आते हैं दूसरे सब्द में जैसे एक सब्द ले लिजे हाइड्रोजन हाइड्रोजन में ह-y-d-r-o-g-e-n हाइड्रोजन में हाइड्रोजन यहाँ पर आई के तरह प्रोनंस यह सुन हो रहा है य का जो कि एक वावल साउंड है इसलिए यहाँ पर य दोस्तों consonant नहीं है बलकि वावल है अब एक और सब्द हम लोग ले लेते हैं बी-जी बी-उ-एस-वाई बी-जी में जो वाई है यहाँ पर ए के तरह काम कर रहा है बी-जी ए के तरह काम कर रहा है जो कि एक वावल साउंड है इसलिए यहाँ पर भी दोस्तों वाई जो है एक कॉंसोनेंट साउंड ना होकर वावल साउंड है अब दोस्तों यह जो वर्ड्स मैंने बताए है आप इन सब में गौर करके यह कॉंक्लूजन निकाल सकते है कि जब भी डबलू और वाई किसी भी वर्ड के सुरू में आते हैं तब यह कॉंसोनेंट होते हैं और जब भी यह किसी भी वर्ड के बीच में या लास्ट में आ रहे हैं तब यह वावल्स होते हैं तो आप इन एक्जाम्पल्स पर गौर करके आप लोग इस बात को समझ सकते हैं तो दोस्तों मुझे लगता है कि आप लोग समझ चुके होंगे कि इस वावल्स कॉंसोनेंट में क्या अंतर है और सेमी वावल्स क्या है